तोड़ा तनवाद है तुसी बहुत छोटे जी नोटिस ते यहते पहुंचे हों प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रोनिक मीडिया, शोशल मीडिया, जिस मंच को भी आप रीप्रेजेंट करते हो, आप सब का सुवागत है आज हम एक बहुत बड़ी एनाउंस्मेंट करने जा रहे हैं आमादी पार्टी की तरफ से क्योंकि आमादी पार्टी एक नैशनल पार्टी बन चुकी है, जब से हमने गुजरात में 14 परसेंट वोट हासल की है तब से ऑफिशल इलेक्शन के विशन दोआरा आमादी पार्टी एक नैशनल पार्टी है और सिर्फ दस साल में नैशनल पार्टी बनी है, फास्टेस्ट ग्रोइंग पार्टी है, दो स्टेटों में हमारी सरकार है, पांच MLA हमारे गुजरात में हैं, दो MLA हमारे गोवा में हैं, सिंगौली में हमारा मेर है, चंडीगर में हमारा मेर है, M.C.D. हमारे पास है, साथ हमारे राजस्वा के पंजाब से हैं, तीन हमारे दिल्ली से हैं, तो एक बहुत अच्छी हाजरी लोकतंतर के सभी संस्थाओं में हमारी है, तो आमारी पार्टी ने फैसला किया है कि आने वाले दिनों में हर्याना में इलेक्षन आ रही है, तो आमारी पार्टी पूरी ताकत से हर्याना की इलेक्षन लड़ेगी बिधान सभा की, क्योंकि दिल्ली में हमारी सरकार है, पंजाब में हमारी सरकार है, आदा हर्याना पंजाब से टच करता है, आदा हर्याना दिल्ली से टच करता है, तो हर्याना के लोग जब भी हम इससे पहले भी रोतक गए, तोहाना गए, जीन्द गए, सोनिपद गए, तो लोगों ने हमसे या आग्रे किया कि आप हर्याना में क्यों ने आते हम हर्याना में भी बदला चाहते हैं क्योंकि हर्याना ने हर इक पार्टी को टाइम दे दिया, हर इक पार्टी को, not only BJP and Congress, लोकल पार्टी, शेत्रिय पार्टी को भी टाइम दिया, लेकिन किसी ने भी हर्याना के लोगों के साथ वफा नहीं की, जो भी आया उसने लूटा तो हर्याना के लोग जो हैं वो बदलाओ चाहते हैं और सबसे बड़ी बात यह है के केजरीबाल साब हर्याना से बलॉंग करते हैं तो उनको ये भी अपने आप में मान मैसूस होता है कि हमारा बंदा दिल्ली जाके और पूरे देश की राजनीती को बदल दिया तो आँ इस हर्याना के इस लॉंचिंग का आज पहला दिन है आपके स्पीछे भी लिखा हुआ है बदलेंगे हर्याना का हाल अब लाएंगे केजरीबाल तो पूरी ताकत से हमने चुनाव लड़ना है और सबसे बड़ी बात यह है कि कल्चर मिलता है पंजाब का दिल्ली का हर्याना से कल्चर मिलता है तो कुछ लोगों को दिल्ली के काम पता है और कुछ लोगों को पंजाब के काम पता है क्योंकि ये तोहाना, जाखल, ये पूरा हर्याना डबल ही तक, वो हमारे पंजाब से टच करता है, रतिया, फत्याबाद, कैथल, तो ये पूरा पंजाब ही है, रिष्टेदारियां भी हैं, है ना, मैं वही तो कह रहा हूँ, तो रिष्टेदारियां भी हैं, थोड़ा इजी रहेगा, रिष्टेदारी भी ऐसी है, के में तो उनको करनी बड़ेगी, तो हम लोग बड़े खुश हैं इस बात से के हमारी पार्टी जो है, वो डे बाई डे कहीं न कहीं, कोई न कोई चुनाव होता है, तो आम आदमी पार्टी जो है लड़ेगी, अभी जलंदर बड़े मार्जन से जीते, 60% के लगबग, 60% बोर्ट पड़े, जो आम तोर पे बाई एलेक्शन में होता नहीं है ऐसा, तो यहां भी हमने, लोकसवा में भी हमने तीन ऐसे संगरूर, हमारा जो पौने दो लाक से हमने संगरूर जीता, हुशारपुर हमने बीजेपी से सीट जो है, वो हमने छीन ली, और अनानपुर साब हमारी नहीं सीट है, और तीनों हमारे बहुत अच्छे बुला रहे हैं, अल्रेडी उन्होंने पहले सेशन में बोलके, अपना आग्रे, अपने प्रहचान बना ली है, तो मुख्यमंत्री पंजाब होने के नाते मेरा भी फर्ज बनता है कि मैं जहां भी मेरी ड्यूटी लगती है, पूरे देश में मैं परचार करने भी जाऊंगा, जहां भी, क्योंकि आदा हर्यान तो पंजाबी बोलता है, तो गुजरात भी गए, मद्रदेश भी गए, दिल जहां भी ड्यूटी लगेगी, हम पूरी ताकत के साथ एक टीम बनाके लड़ेंगे, और ये हमें आता है, ये हमने साबत कर दिया कई बार, कि हमारी टीम जो है बहुत अच्छी है, और एक टीम के रूप में हम लड़ते हैं.